जैश्री राम दोस्तों स्वागत है। आपका हमारे चैनल सनातन वास्तु शास्त्र में एक बार फिर नई वीडियो के साथ अगर आप भी अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं 27 नवंबर 2023 का लेना। बस चार लॉंग का ये प्राचीन काल के समय का महा उपाए माता लक्ष्मी जी के आशीरवाद से जीवन में इतना धन आएगा कि आपकी आने वाली साथ पीड़ी करेंगी। पैसों पर राज बन जाओगे आप करोडपती आपकी हर मनोकाम न होगी। पूरी दोस्त कार्तिक पूर्निमा को दिया गया है, क्योंकि इस पूर्निमा भगवान भोले नाथ, भगवान विश्नु जी और माता लक्ष्मी जी की एक साथ पूजा पाठ की जाती है, इसलिए इस पूर्निमा का अपने आप में एक विशेश और खास महत्व माना जाता है। गार्तिक इसको मनाई जाएगी, इस दिन भगवान शिव की पूजा करने से सभी मनोकामना पूरी होती है और दूसरी पौरानिक कथाओं के अनुसार, इस दिन भगवान और माता लक्ष्मी जी की पूजा करने से एक मानव के जीवन की गरीबी, परेशानी, कष्ट और दिक्कतें हमेश के लिए खत्म हो जाती है। शास्त्रों में बताया जाता है कि इस दिन भगवान विश्णु जी और माता लक्ष्मी जी धर्ती पर वास करने आते हैं। इसलिए पूरे साल में सिर्फ अकेली। यह कार्तिक पूर्णिमा एक ऐसी पूर्णिमा होती है जिस दिन भगवान शिव भगवान विश्णु और माता लक्ष्मी जी की एक साथ पूजा पाठ की जाती है। और दोस्तों आपको बता दें तो 2023 पढ़ने वाली कार्तिक पूर्णिमा के बारे में शास्त्रों में बताया जा रहा है कि इस पूर्णिमा का वक्त पूरे 152 वर्षों बाद आया है क्यो कि यह पहली एक ऐसी पूर्णिमा पढ़ने जा रही है जिसमें कुल 51 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं जिसमें महालक्ष्मी योग, इंद्र योग, भ्रम योग, सतलज योग, शिव योग, शुभ योग, जैसे पूरे 51 तरीके के शुभ और दुरलब योग बन रहे और इस दिन अगर आप सिर्फ दो-चार मिनट का समय निकाल कर चार लौग के उस उपाय को कर लेते हैं, जिसके बारे में तंत्र शास्त्र में ज्योतिश शास्त्र में लिखा हुआ है, तो इस उपाय को करने के बाद ना केवल आपके जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशान कष्ट और दिक्कतें हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी, बलकि यह एक ऐसा उपाय है, जिसको अगर आपने सही मुहूर्थ पर विधी विधान से तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लिया, तो माता लक्ष्मी जी के आशिरवाद से आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, के नवग्रह की पीड़ा खत्म हो जाएगी और यही छोटा सा उपाय करने के बाद तुरंत ही भगवान भोलेनात के आशिरवाद से आपकी कैसी भी मनोकामना हो, वह पूरी हो जाएगी, मान लीजिए, आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी और माता लक्ष्मी जी का आशिरवाद एक साथ मिल सकता है, अब आप सोच रहे होंगे कि लौंग का उपाय करके आपको माता लक्ष्मी जी का भगवान विश्नु जी का और भगवान शिव जी का, आशिरवाद कैसे मिल सकता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, दो कोई भी मानव भगवान भोलेनात की पूजा में लौंग का उपाय करते हुए करता है तो उस मानव की मनोकामना तुरंत पूरी हो जाती है। दूसरी तरफ जो लौंग होती है उसमें माता लक्ष्मी जी की दिव्यशक्तियों का वास होता है। इसी तरह से लौंग का उपाय करके आप भगवान विश्नुजी का भी आशीरवाद हासिल कर सकते हैं। और दोस्तों इस बार कार्थिक पूर्णिमा 27 नवंबर 2023 सोमवार के दिन पढ़ने जा रही है। सोमवार के दिन भगवान भोलेनात को समर्पित होता है और इस दिन अगर चार लौंग का उपाय सही मुहूर्थ पर विधी विधान से कर लेंगे तो मान के चलिए आपकी कोई भी मनो कामना होगी। वह तुरंत के तुरंत पूरी हो जाएगी। भगवान भोलेनात के आशीरवात से आपके जीवन में आपको अपार खुशियां मिलेगी। ये बहुत छोटा सा उपाय है। बस इस उपाय को करने की शर्ट ये है कि आपको सही मुहूर्थ पर विधी विधान से इस उपाय को करना होगा और मान के चलिए दोस्तों। फिर आपके जीवन का हर कष्ट जड़ से नश्ठ हो जाएगा और आपकी कोई भी मनो कामना होगी वह एक ही दिन के उपाय से पूरी हो जाएगी। इसलिए इस लास्ट तक अंत तक बिना भगाय देखिएगा। और अगर आप चाहत पूर्णिमा के दिन करके आप लाब पा सकते हैं वहा कर हम आपके कॉमेंट के रिपलाई में बता देंगे। परन्तु आप वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले उपाय जो है वह मनो कामना पूर्ति का महा उपाय आपकी कैसी भी मनो कामना है। चाहे वह प्रॉपर्टी खरीदने की हो, नौकरी प्राप्ति की हो, धन संबंधित मनो कामना हो, ये कैसी भी इच्छा ह आप चाहते कि आपकी एक दिन के अंदर ही मनो कामना पूरी हो जाए, तो एक छोटा सा उपाय कर लीजिए। और ये उपाय अगर आपने भगवान शिवजी के सामने सही मुहूर्त पर कर लिया, तो दोस्तों एक ही दिन के अंदर आपकी जो भी इच्छा होगी, जो भी मनो कामना होगी वह पूरी हो जाएगी, क्योंकि भगवान भोलेनात अगर किसी मानव को आशीरवाद दे दें, तो मान कर चलिए उस मानव की कोई भी मनो कामना हो, वह तुरंत की तुरंत पूरी हो जाती है, तो बस आपको यह करना है कि सोमवार के दिन आपको सूरियास्त से प आपको मिल जाएगा, उसमें आपको उस जल में चार लॉंग डाल देना है, आपको भगवान भोलेनात के मंदिर जाना है, मंदिर जाने के बाद आपको शिवलिंग पर अपना मुख उत्तर की तरफ करना है, और इस एक लोटे जल से आपको शिवलिंग का अभिशेक करने के ब आपको वहीं पर खड़े-खड़े भगवान भोलेनात के बीज, मंत्र का जाप 108 बार करना है, ये संख्या, भगवान भोलेनात को अत्यंत प्रिय है, बहुत ही ज्यादा प्रिय है, बीज मंत्र है, श्री शिवाय नमस्तु भ्यम, हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, दोस्तों श्री शिवाय नमस्ति भ्यम, इतना करने के बाद आपको अपनी मनोकामना बोलनी है, सिर्फ ये उपाय अगर आपने कार्तिक पूर्णिमा के दिन कर लिया, तो मान के चलिए भगवान भोलेनात के आशीरवात से आपकी जो भी मनोकामना होगी, वह जरूर पूरी हो क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान भोलेनात अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं, और अगर आपने भी भोलेनात बाबा के बीजमंत्रों का जाप करते हुए अपनी मनोकामना बोल दी, कार्तिक पूर्णिमा के दिन तो मान कर चलिए दोस्तों जरूर ही आपकी मनोकामना पूरी होगी यह प्राचीन काल के समय का महा उपाय है जो आज भी कई लोग करते हैं और उनकी मनोकामना भी पूरी होती है इस उपाय के बारे में शिव पुरान के अध्याय नंबर 54 में साफ साफ लिखा हुआ है तो अगर आप चाहते हैं राहु केतू का साथ पाने का महा उपाय है दोस्तों एक बात को समझ लीजिए किसी भी मानव के जीवन का राहु केतू का जो नियंतरन होता है वह भगवान विश्णु जी के हाथों में होता है और जिस मानव का भी राहु केतू उसका साथ देता है वह मानव अपने जीवन में बहुत ही उन्नति करता है और मान लीजिए आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ है आपको नवग्रह की ये पीड़ा है आपके राहू केतू आपके साथ नहीं देते हैं परंतु अगर आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन सिर्फ एक छोटा सा वह उपाय कर ल और आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता हासिल होगी ये प्राचीन काल के समय का महा उपाय है जो आज भी कई पंडित तांत्रिक एस्ट्रोलॉजर कई लोगों को बताते हैं और ये पूरे साल में सिर्फ कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही उपा वह गाय के दूद से बना हुआ होना चाहिए आपको गिन के चार लॉंग लेना है घर के पास किसी भी पीपल पेड़ पर आपको सूर्यास्त के बाद जाना है क्योंकि दोस्तों कार्तिक पूर्णिमा के दिन पीपल के पेड़ पर भगवान विश्नुजी वास करने आते हैं तब आपको चार लॉंग को अपने हाथ में पकड़ करके भगवान विश्नुजी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार करना है क्योंकि भगवान विश्नुजी और माता लक्ष्मी जी को ग्यारह नंबर अत्यंत प्रिय है बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदे वाय न हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमा। पूर्णिमा के बाद जिसके बाद आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता हासिल होगी। इस उपाय के बारे में। तंत्र शास्त्र के अध्याय नमबर 21 में सा साफ लिखा हुआ है तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा ताकि आपको भगवान वि जिसके बाद आपकी आने वाली साथ पीड़ी भी पैसों पर राज करें तो दोस्तों एक प्राचीन काल के समय के महा उपाय को कर लीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। और इस उपाय को करने के बाद माता लक्ष्मी जी आपके घर पर करने भी आएंगे। माता करना है कि जैसे ही सूर्यास्त हो जाए आठ बजे के बाद आपको नहाना है, धोना है, अपने घर के पूजा घर पर बैठना है, जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी हो। अब आपको सबसे पहले माता लक्ष्मी जी के सामने एक घी का दीपक जला देना है और एक लाल कपड़ा बिछाना है, लाल कपड़े पर आप करके चार लॉंग रखना है, एक मुठी धनिया रखना है, तीन कपूर रखना है, अब इस लाल कपड़े की पोटली बना लेनी है, पोटली को अपने हाथ में पकड़ना है, और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का आप सिर्फ 11 बार आपको करना है, और इस पोटली को ले जाकर के अपनी अलमारी में तिजोरी में रख देना है, जहां भी आप रुपया सोना चांदी रखते हैं, ध्यान रखिएगा इस पोटली को अपनी अलमारी में तिजोरी में दक्षिन दिशा में रखना है, आपको अगर आपने यह उपाय कार्तिक पूर्णिमा के दिन कर लिया, तो ये पोटली आपके जीवन में माता लक्ष्मी जी का वह वर्दान और वह आशीरवाद बन जाएगी, जिसके बाद यह आपके जीवन में धन खीचने का काम करेगी. इस पोटली के प्रभाव से आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे, आपके जीवन में इतना धन आएगा जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें व्रिद्ध भी होगी. दोस्तों, यह उपाय अगर आप प्रत्येक कार्तिक पूर्णिमा को करेंगे, तो मान के चलिए, पूरे साल माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बनी रहेगी, और पूरे साल आपको धन की कमी नहीं होगी. इस उपाय के बारे में तंत्र शास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है, और ये एक ऐसा उपाय है जो आज भी कई करोडपती मानव लोग करते हैं, तो आप करना इस उपाय को मत भूलिएगा दोस्तों. इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हुए आप से निवेदन करते हैं कि इस वीडियो को लाइक करें और माता लक्ष्मी जी भगवान शिव शंकर जी के लिए कमेंट बॉक्स जै महालक्ष्मी. ओम नमशिवाय लिखना ना भूलें. हमें उम्मीद है वीडियो पसंद जरूर आई होगी. अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके कमें जै महालक्ष्मी जरूर लिख देना.